स्वागत है आपका एक बार फिर से। आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ cataract के बारे में। Cataract जिसे आप आम भाषा में मोतियाबिंद कहते हैं, आज मैं आपसे बात करूँगा कि मोतियाबिंद क्या है, मोतियाबिंद के कारण क्या है, यानी किन कारणों से मोतियाबिंद हो सकता है। साथ में अगर मोतियाबिंद किसी व्यक्ति को हो गया है तो उसे कैसे पता चलेगा, यानी आप कैसे पहचानेंगे कि उसे मोतियाबिंद हो चुका है। साथ में मोतियाबिंद के लिए जो डिफरेंट सर्जरी है मैं उनके बारे में बात करूँगा और कौन-कौन से लेंस लगाए जाते हैं। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि इन लेंसों का क्या क्राइटेरिया है, इनके बारे में भी बात करूँगा। यानी अलग-अलग प्रकार के जो लेंस हैं, किस व्यक्ति को कौन सा लेंस लगाया जाता है, इन सारे विषयों पे बात करूँगा। तो आइए सबसे पहले आप जानिए कि cataract क्या है। Cataract एक्चुअली एक एज रिलेटेड डिसऑर्डर है, या ये कह सकते हैं कि उम्र की वजह से होने वाली एक समस्या है। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे जो हमारा लेंस है, यानी हमारी आंख के अंदर जो लेंस होता है वो वैसे पारदर्शी होता है, यानी उसके आर पार लाइट जा सकती है और लेंस के थ्रू लाइट जाती है, रेटिना पे गिरती है और तब हमें कोई चीज दिखाई देती है। लेकिन जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है हमारा जो रेटिना है होने लगता है, यानी अपारदर्शी होने लगता है। अपारदर्शी क्यों होता है? क्योंकि इस पर कुछ फैटी डिपॉजिशंस या ये कह सकते हैं कुछ एक व्हाइट कलर की एक लेयर जमने लगती है और उसकी वजह से हमारा जो लेंस है वो अपारदर्शी हो जाता है और फिर ये लेंस से लाइट पास नहीं हो पाती और जब लाइट पास होकर रेटिना पे नहीं गिरेगी तो हमें ऑब्जेक्ट दिखना बंद हो जाते हैं, या ये कह सकते हैं कि हमारी विजन पुअर हो जाती है। अब मैं आपसे बात करूंगा कि कैसे कोई व्यक्ति आइडेंटिफाई करेगा, कैसे पता करेंगे कि इसको व्यक्ति को जो है क्या है cataract हो चुका है, मोतियाबिंद हो चुका है। तो मोतियाबिंद के केस में जनरली जो विजन होती है हमारी वो ब्लर्ड हो जाती है, यानी आंख को देखने की जो क्षमता है वो कम हो जाती है। साथ में पेशेंट को सेंसिटिविटी ऑफ लाइट हो जाती है। सेंसिटिविटी ऑफ लाइट का मतलब क्या है कि जब भी वो लाइट में जाएगा तो उसको तकलीफ होगी। और, और साथ में एक और कारण देख सकते हैं, डिफिकल्टी देखने में, उसको पर्टिकुलरली रात के समय में देखने में समस्या होगी। उसके जो कलर होंगे वो फेड होने लगेंगे, यानी वो बहुत अच्छी तरीके से कलर को पहचान करने में उसको दिक्कत होगी। साथ में एक कंडीशन ये भी कई बार देखने को मिलती है कि पेशेंट ने अगर अभी कुछ ही दिन पहले चश्मा बनवाया है तो फिर उस चश्मे से कुछ ही दिन बाद उसे दिखना बंद हो जाएगा, यानी जनरली उसके लेंस चेंज होने लगेंगे। साथ में एक कंडीशन है डबल विजन की, एक आंख में या दोनों आंखों में एक ही ऑब्जेक्ट है लेकिन उसे दो जगह दिखाई देने लगेगा। और एक कंडीशन होती है हेलोज। हेलोज का मतलब है जो भी लाइट सोर्स है, यानी कहीं पर लाइट है उस लाइट के चारों तरफ उसे सर्कल नजर आएंगे, गोल गोल जो है क्या है चीजें नजर आएंगी। तो ऐसा भी पेशेंट बता सकता है कि लाइट में जब वो देखता है तो उसे लाइट के सोर्स यानी कहीं लाइट जली उसके चारों तरफ गोल गोल जो है क्या है सर्कल नजर आ रहे हैं, ये कंडीशन हो सकती है। साथ में जो डेप्थ का परसेप्शन है, यानी एग्जैक्ट डिस्टेंस का आइडिया लगा पाना कि मान लो कोई ऑब्जेक्ट कितनी दूर है, इसको कई बार पेशेंट सही से पता नहीं कर पाता है। और ये एक ऐसे लक्षण है कि मान लो कोई सामने से गाड़ी आ रही है और उस गाड़ी का आइडिया ना होना कितनी दूरी है, क्या है, तो ये सारे अगर इनमें से कोई भी लक्षण किसी व्यक्ति को देखने को मिल रहा है, चाहे वो कलर फेड हो रहे हो, चाहे उसे रात को दिखने में समस्या हो रही हो, चाहे उसकी जो विजन है वो डबल हो गई हो, तो ये सभी लक्षण आपको बताते हैं कि ये मोतियाबिंद की तरफ इशारा करते हैं कि पेशेंट को मोतियाबिंद हो चुका है। अब बात करें कि मोतियाबिंद के कारण क्या है, तो वैसा तो मैंने जैसे बताया कि ये एक एज रिलेटेड डिसऑर्डर है, यानी उम्र बढ़ने के साथ में ये ज़्यादातर लोगों को होता ही है। लेकिन अगर इसके कुछ और कारण देखें तो हमारी लाइफ स्टाइल भी कई बार इसे प्रभावित करती है। जैसे अगर कोई व्यक्ति अल्कोहल कंज्यूम करता है तो अल्कोहल कंज्यूम करने वाले व्यक्ति में मोतियाबिंद होने के चांस ज़्यादा हैं। इसी तरीके से कोई स्मोकिंग करता है, स्मोकिंग की वजह से भी मोतियाबिंद ज़्यादा यानी बढ़ सकता है, तेज़ी से हो सकता है। अगर कोई मेडिकल कंडीशन है जैसे हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है या ओबेसिटी है, तो ऐसे रोगियों में भी डायबिटीज़ के केस में, हाई बीपी के केस में भी मोतियाबिंद होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। अगर बात करें कुछ मेडिकेशन की, तो कुछ दवाइयां भी इस तरीके की हैं, जैसे अगर कोई व्यक्ति लंबे समय से स्टेरॉइडल थेरेपी पे है, यानी आपकी जो स्टेरॉइड ड्रग ले रहा है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड ले रहा है, तो उसकी वजह से भी ये जो है मोतियाबिंद हो सकता है, यानी cataract हो सकता है। तो ये मैंने डिफरेंट आपको कारण बताए कि मोतियाबिंद किन कारणों से हो सकता है। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि कई बार लोग पूछते हैं कि मोतियाबिंद होने पर क्या करें। एक्चुअली मोतियाबिंद का अब तक जितनी भी मेडिकल फैसिलिटी हमारे पास अवेलेबल है, सर्जरी के अलावा हमारे पास फिलहाल कोई मेडिकेशन ऐसा नहीं है, कोई दवा ऐसी नहीं है जो मोतियाबिंद को खत्म कर सके। यानी इसका जो लास्ट ऑप्शन बचता है वो सर्जरी ही है। बट मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसकी जो सर्जरी की रेट है, सक्सेस रेट है, वो बहुत अच्छी है। यानी ये कह सकते हैं कि हाई सक्सेस रेट के साथ ये ऑपरेशंस होते हैं और बहुत छोटा सा ऑपरेशन है, बहुत बड़ा ऑपरेशन नहीं, काफ़ी सिंपल ऑपरेशन है। और जैसे ही जो है क्या है ऑपरेशन होने के बाद पेशेंट जो है अगले आठ दस दिन के अंदर नॉर्मल विजन हो जाता है, बिल्कुल ठीक हो जाता है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई बार लोग पूछते हैं कि इसके डिफरेंट सर्जरी के बारे में भी बताइए, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जनरली जो cataract की सर्जरी है ये जनरली पेशेंट की हेल्थ पे डिपेंड करती है, या ये कह सकते हैं कि पेशेंट और डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करती है। अगर मैं सर्जरी के बारे में बात करूं तो आपकी जो सर्जरी है, जो लेटेस्ट सर्जरी है, वो है आपको फैको इमल्सिफिकेशन। अब ये फैको इमल्सिफिकेशन में एक्चुअली करते क्या है, यानी हमारी आई के अंदर एक प्रोब आता है और उस प्रोब के थ्रू उसमें हम अल्ट्रासोनिक वेव क्रिएट करते हैं और ये जो अल्ट्रासोनिक वेव है इनकी वजह से जो लेंस आपका ओपेक हो चुका था, जो लेंस अपारदर्शी हो चुका था, उस लेंस को छोटे-छोटे पीस में ब्रेक डाउन कर देते हैं और सक्शन करके वहां पे एक नया लेंस लगाते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं फैको इमल्सिफिकेशन। दूसरी अगर मैं सर्जरी के बारे में बात करूं तो दूसरी सर्जरी है आपकी extra capsular cataract surgery.
Extra capsular cataract surgery में एक्चुअली क्या करते हैं कि जो लेंस ऑपेक हो चुका है उस एरिया को एक बार में कट करके निकाल लेते हैं और वहां पे एक दूसरा लेंस डाला जाता है। तीसरी अगर मैं सर्जरी के बारे में बात करूं तो वो है आपकी लेजर असिस्टेड cataract surgery, यानी लेजर से होने वाली। अब ये जो डिफरेंट सर्जरी हैं, जैसा मैंने बताया कि डॉक्टर और पेशेंट दोनों पे डिपेंड करती है। आपकी आई की क्या कंडीशन है, यानी आप, आ, आपकी जो आंख है वो कौन सी सर्जरी के लिए ज़्यादा सुटेबल है, इसके लिए आपके डॉक्टर डिसाइड करते हैं। तो ये अब मैं लास्ट में आपसे बात करना चाहूँगा कि लोग अब पूछते हैं कि डिफरेंट लेंस जो होते हैं उन लेंसों का क्या यूज है। तो बेसिकली लेंस कई प्रकार के होते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं मोनोफोकल लेंस होते हैं, कुछ मल्टीफोकल लेंस होते हैं, कुछ टॉरिक लेंस होते हैं या आपका एकोमोडेटिंग लेंस होते हैं, एक्सटेंडेड डेप्थ लेंस होते हैं, ब्लू लाइट फिल्टरिंग लेंस होते हैं। अब ये जो डिफरेंट लेंस हैं ये पेशेंट की रिक्वायरमेंट के आधार पर लगाए जाते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं आपसे मोनोफोकल जो लेंस लगाया जाता है, मोनोफोकल लेंस जनरली किसी एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर आपको करेक्ट विजन देता है और उसमें जनरली हम लॉन्ग डिस्टेंस के लिए इसे लगाते हैं, यानी पेशेंट को दूर की चीजें देखने के लिए जो का जरूरत पड़ती है। ऐसे पेशेंट को कई बार हमें चश्मा देना पड़ता है, क्योंकि अगर वो पढ़ना लिखना चाहता है तो पढ़ने लिखने के लिए उसका वो लेंस काम नहीं करेगा। तो मोनोफोकल अगर लेंस किसी ने लगवाया है तो उसे पास की वस्तुएं देखने के लिए जो है आपके ग्लासेस की जरूरत पड़ेगी, चश्मे की जरूरत पड़ेगी। इसी तरीके से आपका मल्टीफोकल है तो मल्टीफोकल जैसा नाम बता रहा है कि अलग अलग जगहों पे फोकस बना सकता है, देख सकता है, तो वो थोड़ा सा बेटर माना जाता है। इसी तरीके से टॉरिक लेंस है, <clears throat> sorry, तो जो आपका टॉरिक लेंस है, टॉरिक लेंस जनरली आपको क्या करता है, ये व्यक्ति को जो है क्या है एस्टिग्मेटिज्म एक कंडीशन होती है उससे प्रिवेंट करता है और अच्छी विजन देता है। इसी तरीके से एकोमोडेटिंग जो लेंस है, एकोमोडेटिंग लेंस आपके नेचुरल लेंस की तरह कार्य करता है। तो इस तरीके से ये मैंने डिफरेंट टाइप के लेंस बताए। अंत में मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर किसी व्यक्ति को cataract है तो उसे घबराने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। अंततः आप अपने डॉक्टर से मिलें और इसको एज सुन एज पॉसिबल हटवाएं, क्योंकि इसकी वजह से आपको अदर कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। अगर ये मैच्योर कंडीशन में चला जाएगा तो कई बार इससे आई के अन्य पार्ट भी डैमेज हो सकते हैं। इसीलिए जब भी किसी को cataract डिटेक्ट हो, इमीडिएटली इसे रिमूव कराएं और एक अच्छी और चमकती हेल्दी जिंदगी का हिस्सा बने। Thank you all.